हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Doubtnut पर। और आज हम लोग करने वाले हैं why do we fall ill का lecture number 3। Okay, so lecture number 3 के अंदर हम लोग क्या-क्या जानेंगे पहले वो देख लेते हैं। सो, यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो हमारे इस लास्ट पोर्शन में हम लोग कवर करेंगे। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, why is it important to categorize pathogens. ये पैथोजेंस को बैक्टीरिया में, वायरस में, प्रोटोजोआ में, फंगस में ये क्लासिफाई करने की क्या जरूरत है, क्यों इनको अलग-अलग कैटेगरी में डाला गया है, उसके बारे में जानेंगे। फिर यहाँ पे दे रखा है मीन्स ऑफ स्प्रेड, कैसे फैलती हैं डिसीजेस, कैसे फैलती हैं बीमारियाँ, उसके बारे में जानेंगे। Okay, now principles of prevention. अरे भाई अगर बीमारी फैल रही है तो उससे बचने का भी कुछ तरीका होगा, क्या बचने का तरीका है उसको डिस्कस करेंगे। एंड फिर organ and tissue specific manifestations, ये ऐसा लग रहा है कि कितना महँगा नाम है, है ना, कि organ and tissue specific manifestation. Basically यहाँ पे बोला गया है कि जैसे कोई पैथोजन आपकी बॉडी के अंदर एंटर करता है तो एक पर्टिकुलर ऑर्गन के ऊपर या टिश्यूज के ऊपर क्या उसका अफेक्ट होता है, इसके बारे में हम लोग इस वाले टॉपिक के अंदर जानेंगे। And last is principles of treatment. चलो अगर आपने प्रिवेंट करने की कोशिश करी, माना कि हमने डिसीज से बचने की कोशिश करी लेकिन हम नहीं बच पाए और डिसीज हो गई, तो उस दौरान फिर कैसे करें, कैसे काम करें, कैसे ट्रीट करें डिसीज को, उसके बारे में हम लोग जानेंगे। ओके, सो let's start. आप लोगों को पता ही है हमारे बारे में, ठीक है, बहुत टाइम से क्या कहते हैं, अब हम चैप्टर पढ़ा रहे वाला तो बहुत सारे बच्चे जान गए हैं <clears throat> एंड जो नहीं जाने हैं सो उनको बता देते हैं कि I am विनय, ठीक है, and I am your biology educator. So जो भी टर्म 2 का बायोलॉजी होगा सब हम पढ़ाएँगे, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है, सारी प्रैक्टिस सारी चीज़ें हम कवर करवाएँगे, मजा आएगा पढ़ने में। चलिए जी, सो बढ़ते हैं आगे एंड लेट्स स्टार्ट। सबसे पहला जो क्वेश्चन था क्या था कि why it is important that we think of these categories of infectious agents. अब इन्फेक्शियस एजेंट्स कह लो या पैथोजेंस कह लो, इनको कैटेगरी में रखना जरूरी क्यों है? इन प्रीवियस लेक्चर्स हम लोगों ने बोला था कि भाई देयर आर 4 कैटेगरीज, चार कैटेगरीज में इसको बांट रखा है। कौन कौन सी? एक हो गया हमारा बैक्टीरिया, ठीक है, एक हो गया हमारा क्या, प्रोटोजोआ, प्रोटोजोआ, ठीक है, या इसको आप प्रोटिस्टा भी लिख सकते हैं। मैं क्यों कहना हूँ लिखने के लिए बता दूँगा, अभी प्रोटिस्टा लिख देते हैं यहाँ पे। फिर हमारा क्या था, फिर हमारा था फंगस, फंगस, एंड फिर हमारा था यहाँ पे क्या, वायरस। तो क्यों यार, क्यों डिवाइड करना है किसी भी ऑर्गेनिजम्स को, किसी भी इन्फेक्शियस एजेंट को चार कैटेगरी के अंदर, मतलब डिफरेंट कैटेगरीज के अंदर, चार नहीं डिफरेंट कह लो, ठीक है, क्यों डिवाइड करना है? तो यहाँ पे जो मेन मुद्दा था वो था क्या, बेसिकली वो था फंक्शनिंग। वो क्या था? वो था फंक्शनिंग।
अब आप सोचेंगे सर ठीक है फंक्शनिंग था बट इसको अलग अलग क्यों बोल रहे हैं, मतलब अलग अलग क्यों कर रहे हैं? तो एक सिंपल सी बात है, देखो पहले तो मैं बता दूं कि बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ और फंगस और वायरस के अंदर क्या डिफरेंस है, पहले तो मैं ये बता दूं, ठीक है। उसके बाद फिर मैं आगे थोड़ी सी डीप वाली बात करूंगा कि हाँ भाई ये सारी चीज़ें हैं, ये दिक्कतें हैं। प्रोटिस्टा हमारे, सॉरी बैक्टीरिया हमारे वो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो प्रोकैरियोटिक होते हैं, ठीक है। कैसे होते हैं? प्रोकैरियोटिक होते हैं। अब सवाल आएगा कि सर प्रोकैरियोट्स कौन होते हैं? जिन बच्चों ने सेल वाला चैप्टर पढ़ा है तो उनको तो कोई दिक्कत नहीं आएगी, जिन्होंने नहीं पढ़ा है उनको दिक्कत आएगी। प्रोकैरियोट्स कौन होते हैं? जिनके अंदर हम लोगों को आ, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं मिलता है, या इनके अंदर आप कह सकते हैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट होता है। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन क्या हो गया यहाँ पे? एब्सेंट हो गया। बहुत बढ़िया। हम लोगों ने cell the fundamental unit of life जो टर्म वन वाला चैप्टर है वहां पे इसके बारे में जाना है। और, और क्या होता है? मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेलीज जैसे कि गोल्जी अपरेटस, ठीक है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम एंड हमारा माइटोकॉन्ड्रिया, ये सब एब्सेंट होता है। इनको हम कहते हैं प्रोकैरियोट्स। तो बैक्टीरिया जो है हमारे ये होते हैं प्रोकैरियोटिक। अच्छा जी ठीक है। एंड साथ ही साथ ये होते हैं हमारे कैसे, कैसे होते हैं? यूनिसेलुलर होते हैं, ठीक है, हमेशा अकेले अकेले एग्जिस्ट करते हैं। अच्छा ठीक है, वो भी मान लेते हैं सर। अच्छा एक इंपॉर्टेंट बात है, अगेन अगर आप लोगों ने मतलब मेरे साथ सेल वाला चैप्टर पढ़ा है ना तो आप लोगों को ये बात पता होनी चाहिए क्योंकि मैंने बताई थी। अगर आपने नहीं भी पढ़ा है तो कोई बात नहीं, अगर आपने किसी दूसरे टीचर से पढ़ रखा है तो भी उसको ये बेसिक बात बतानी चाहिए थी, और उसने नहीं बताई है तो थोड़ा गलत किया है आपके साथ। बैक्टीरिया जो होता है इसकी सेल वॉल, ठीक है, इसकी सेल वॉल बनी होती है किसकी? पेप्टिडोग्लाइकन की, पेप्टिडोग्लाइकन की। ये हमारे बैक्टीरिया के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, ये हमारे बैक्टीरिया के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। अब हम बात करेंगे किसकी? वायरस की, सॉरी प्रोटोजोआ की। प्रोटोजोआ के क्या फीचर्स हैं? पहली बात तो प्रोटोजोआ जो है हमारा ये यूकैरियोट है। अब यूकैरियोट के बारे में मेरे को लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि भाई जाहिर सी बात है कि इसके अंदर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन क्या होगी? प्रेजेंट होगी। अच्छा जी ठीक है, इसके अंदर मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेलीज जो है वो क्या होंगी? वो भी प्रेजेंट होंगी। तो मुझे लगता नहीं कि ये सब लिखना का पूरा का पूरा जरूरी है कि हाँ ये प्रेजेंट है एब्सेंट है, बल्कि मैंने लिख भी दिया है ना। अगर प्रोटिस्टा की बात करें, ठीक है, प्रोटोजोआ की बात करें, इसके अंदर हमारा क्या आता है? यूनिसेलुलर प्लांट्स और एनिमल्स, ठीक है। ये वो ग्रुप है जिसके अंदर हम लोगों ने क्या डाल दिया है? यूनिसेलुलर प्लांट्स एंड एनिमल्स। जितने भी दुनिया के एक सेल, यूनिसेल का मतलब आपको पता है ना, यूनि का मतलब होता है वन, तो जितने भी दुनिया में वन सेल्ड ऑर्गेनिज्म है या आप कह सकते हैं सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिजम्स हैं, सारे के सारे आते हैं प्रोटिस्टा के अंदर। सारे के सारे आते हैं किसके अंदर? प्रोटिस्टा के अंदर। तो प्रोटोजोआ जो है वो भी हमारा क्या है? यूनिसेल्ड ऑर्गेनिज्म है या एनिमल है, तो वो आता है हमारा प्रोटिस्टा के अंदर, ठीक है।
अब क्योंकि यहाँ पे प्लांट और एनिमल्स हैं तो प्लांट की cell wall as we know किसकी बनी होती है, सेल्यूलोज वगैरह की बनी होती है, तो यहाँ पे सेल वॉल सेल्यूलोज की दिख जाएगी। और एनिमल में तो सेल्यूलो, सेल वॉल एब्सेंट ही होती है, तो वहां पे तो वैसे भी सेल वॉल प्रेजेंट है नहीं, तो उसका तो कोई रोल ही नहीं है, है ना। चलिए इसको नोट करो जल्दी से, चलो जल्दी से, टाइम नहीं लेना है बेटा, ठीक है। या अगर आप चाहे तो पहले इसको पढ़ सकते हैं एंड बाद में इसको क्या कहते हैं आप नोट कर सकते हैं, ठीक है। आगे आते हैं अब, अब हम जानते हैं किसके बारे में, हमारे जो बाकी के दो ग्रुप्स हैं, ये हमारे फंगस एंड वायरस। फंगस की अगर बात करें तो फंगस हमारे कैसा है, ये भी हमारा यूकैरियोटिक है। कैसा है, यूकैरियोटिक है। अच्छा ठीक है। अच्छा, इसकी सेल वॉल जो होती है किसकी बनी है, इसकी सेल वॉल बनी है काइटिन की। इसकी सेल वॉल बनी है किसकी, काइटिन की, ठीक है, ये बात भी ठीक है। नाउ अब एक इंपॉर्टेंट बात, इंपॉर्टेंट बात क्या कि फंगस जो है हमारा एक प्लांट है। जी हाँ, आपने सही सुना, ये हमारा एक नॉन ग्रीन प्लांट कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसको, नॉन ग्रीन प्लांट। क्योंकि हम लोगों ने ये बात पढ़ी है, आपने जूनियर क्लासेस में भी पढ़ी होगी कि क्लोरोफिल जो होता है वो ग्रीन कलर का होता है, ठीक है। क्लोरोफिल हमारा क्या है, एक ग्रीन कलर का पिगमेंट है, और ये जो क्लोरोफिल है ये एब्सेंट होता है किसके अंदर, फंगस के अंदर। ये एब्सेंट होता है फंगस के अंदर। तो फंगस जो है बेसिकली एक प्लांट होने के बावजूद अपना खाना डेड और डिकेइंग, डेड और डिकेइंग मटेरियल से लेता है, खुद से नहीं बना पाता। इसके अंदर फोटोसिंथेसिस नहीं होता है, इसके अंदर फोटोसिंथेसिस नहीं होता है। अच्छा जी, इतना काफी है फंगस के बारे में, इतना काफी है फंगस के बारे में। अब आ जाते हैं हम लोग वायरस के ऊपर, ठीक है। सो वायरस की अगर हम लोग बात करें, वायरस में हमारे क्या फीचर्स हैं, वायरस में ये फीचर्स हैं कि भाई वायरस जो होता है, पहली बात तो ये नॉन लिविंग भी है और लिविंग भी है, नॉन लिविंग भी है और कैसा है, लिविंग भी है। सॉरी, अब आप सोच रहे होंगे सर ये क्या बात कर रहे हो, मतलब हमें बेवकूफ बना रहे हो क्या? ये नॉन लिविंग और लिविंग वाला कॉन्सेप्ट क्या होता है सर? लिविंग भी है नॉन लिविंग भी है, ऐसा कैसा पॉसिबल है? एक चीज लिविंग और नॉन लिविंग एक समय पे कैसे हो सकती है? भाई हो सकती है। वायरस में कुछ खास बातें हैं। खास बात क्या है कि अगर वायरस, देखो वायरस ना एकदम फालतू है, कब? अगर वो किसी की बॉडी के बाहर है। अगर मान लो कि जैसे एग्जांपल के तौर पे, ठीक है, रिसेंटली भी क्या कहते हैं कोविड के केसेस में बहुत ज़्यादा क्या कहते हैं नंबर वगैरह इंक्रीज हुआ है, या एक नई बीमारी आ रखी है कोविड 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 करके। सो उस टाइम पे क्या होता है कि अगर वायरस जो है आपकी बॉडी के ऊपर है, कोई भी वायरस, मैं कोविड की नहीं कह रहा हूँ, कोई भी वायरस दुनिया का आपकी बॉडी की स्किन के ऊपर है, आपको कुछ नहीं होने वाला, लिख करके ले लो, ठीक है। अभी भी आपकी बॉडी के ऊपर पता नहीं कितने वायरस पड़े होंगे, लेकिन आपको कुछ नहीं हो रहा क्योंकि वो बाहर है। जब वायरस बॉडी के बाहर होता है जब वायरस बॉडी के बाहर होता है तो वो कैसा होता है, वो होता है नॉन लिविंग। लेकिन the moment virus जो है एंटर करता है किसके अंदर, ये एंटर करता है बॉडी के अंदर, ये हो जाता है लिविंग। क्यों? अब ऐसा क्यों है? ऐसा क्यों है? क्योंकि वायरस को काम करने के लिए चाहिए होता है क्या, देखो वायरस के पास ना कुछ भी नहीं होता, इसके पास सिर्फ और सिर्फ होता है क्या, प्रोटीन कोट, ठीक है। अगर मैं वायरस की बात करूं तो उसके पास सिर्फ और सिर्फ होता है क्या, सेल वॉल वगैरह कुछ भी नहीं होती है, एक प्रोटीन का कोट होता है, प्रोटीन का कोट, जैसे मान लो कि यहाँ पे ये प्रोटीन का पूरा का पूरा कवर सा बना हुआ है ऐसा, एंड अंदर यहाँ पे प्रेजेंट होता है डीएनए या आरएनए, ठीक है। तो अंदर यहाँ पे जेनेटिक मटेरियल होता है, डीएनए हो सकता है या आरएनए हो सकता है। तो उसके पास कुछ भी नहीं होता है। तो वायरस को डिवाइड करने के लिए या वायरस को मल्टीप्लाई करने के लिए चाहिए होता है कोई ह्यूमन सेल, ठीक है, या एनिमल सेल कह सकते हैं या प्लांट सेल कह सकते हैं, उसको लिविंग सेल चाहिए। तो अगर वो जैसे ही किसी लिविंग सेल के अंदर एंटर करता है, किसी भी, चाहे वो प्लांट हो चाहे वो एनिमल हो, किसी भी लिविंग सेल में एंटर करता है तो उसके सेल का यूज करके खुद को मल्टीप्लाई करता है, खुद को मल्टीप्लाई करता है। I hope ये बात जो है आप लोगों को एकदम क्लियर है, ठीक है। एंड अब सवाल होता है कि सर ठीक है, आपने ये बता दिया हमें कि वायरस में, बैक्टीरिया में एंड जो हमारा फंगस है, प्रोटोजोआ है, उसमें क्या डिफरेंस है आपने बता दिया सर, बट ये बताने का मुद्दा क्या है? बेटा मुद्दा ये है, ठीक है, कि अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे, देखो होता क्या है ना कि हमारे अलग अलग <coughs> सॉरी हमारे अलग अलग जो पैथोजेंस होते हैं या अलग अलग इन्फेक्शियस एजेंट्स जो होते हैं, अलग अलग तरीके से काम करते हैं, ठीक है। अगर मैं बैक्टीरिया की बात करूं तो जैसे मान लो यहाँ पे ह्यूमन सेल है, यहाँ पे ह्यूमन सेल है, ठीक है, एंड यहाँ पे ये बैक्टीरियल सेल है, ये हमारा बैक्टीरियल सेल है। तो बैक्टीरियल सेल जो है वो टॉक्सिन रिलीज करता है, ये टॉक्सिन रिलीज करता है। या मैं इसको ऐसे भी समझ लो कि अगर मान लो मेरे को इनको मारना है, किसको, इन चारों को मारना है, ठीक है, तो क्या मैं इन चारों को एक ही दवाई से मार सकता हूं? क्या मैं बैक्टीरिया को, प्रोटोजोआ को, फंगस को एंड वायरस को एक ही दवाई से मार सकता हूं? सिंपल सा लॉजिक है यार। आप लोगों के सामने चार डिफरेंट तरीके के एनिमल्स हैं, क्या आप उनको एक दवाई देकर के ठीक कर सकते हो? या जो आप दवाई, कभी ऐसा किया है कि हाँ भाई आपको बुखार हो रखा है एंड गलती से आपके पास जो डॉगी है उसकी तबीयत खराब है, आपने कहा ले भाई इसको ही पैरासीटामोल खिला देते हैं, नहीं किया ना उसको, तो क्या कहते हैं एनिमल के पास, एनिमल डॉक्टर के पास, वेटरनरी के पास लेकर गए हो ना, तो ऐसा तो नहीं किया। या कभी किसी पता चला डॉगी को बुखार हो रखा है, ठीक है, उसकी कुछ दवाई पड़ी है, तुम्हें गलती से बुखार हो गया, तुमने उठा के खा ली कि हम भी ठीक हो जाएंगे, नहीं होता है ना ऐसा, क्योंकि डॉगी के अंदर थोड़ी अलग प्रोसेस चल रही होती है, आपके अंदर अलग प्रोसेस चल रही होती है थोड़ी बहुत। उसी तरीके से फंगस के अंदर, वायरस के अंदर, बैक्टीरिया के अंदर, प्रोटोजोआ के अंदर, इन सब के अंदर अलग अलग तरीके चल रहे होते हैं, अलग अलग प्रोसेस चल रही होती हैं।
अगर मान लो कि मैं कोई दवाई बना, बना रहा हूँ या कुछ भी कर रहा हूँ, मैं कोई भी मेडिसिन बना रहा हूँ एंड वो इफेक्टिव है किसके लिए, बैक्टीरिया के लिए, वो उसके लिए इफेक्टिव है। मैंने कोई भी मेडिसिन बनाई वो इफेक्टिव है किसके लिए, बैक्टीरिया के लिए। और तुम कॉमन सेंस लगाओ, बस अपने दिमाग में सोचो कि सर क्या बोल रहे हैं, क्या वो पॉसिबल है नहीं है। अगर तुम्हारे पास जवाब आ रहे हैं कि हाँ यार सर, सर सही कह रहे हैं या जो बात इन्होंने रखी है वो पॉइंट एकदम सही है, तो आप लोगों को लगेगा कि हाँ यार नहीं ठीक बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। सो बैक्टीरिया के लिए अगर मैं कोई दवाई बनाऊं तो क्या वो प्रोटोजोआ के लिए इफेक्टिव होगी? अगर मैं क्या कहते हैं किसके लिए, फंगस के लिए कोई दवाई बनाऊं, या एक ही बात कर लेते हैं, अगर बैक्टीरिया के लिए कोई दवाई बनाई है तो क्या वो फंगस के लिए इफेक्टिव होगी या क्या वो वायरस के लिए इफेक्टिव होगी? नहीं होगी ना भाई। तो इस चक्कर में हमें अलग अलग ग्रुप्स जो है करना ज़रूरी है, ताकि अगर इंसान को कभी वायरस से डिसीज हो रही है तो मैं ऐसी दवाई दूं जो वायरस के खिलाफ काम करे। अगर कभी इंसान को फंगस से डिसीज हो रही है तो मैं ऐसी दवाई दूं जो फंगस के खिलाफ काम करे। अगर मैं इंसान किसी को प्रोटोजोआन डिसीज हो रही है तो मैं उसको ऐसी दवाई दूं जो इसके ऊपर काम करे, क्योंकि एक ही दवाई जो है चारों के ऊपर काम नहीं कर सकती है, ठीक है। और ये अलग अलग ऑर्गेनिज्म तो छोड़ो, अगर आपको सर दर्द हो रहा है, पेट दर्द हो रहा है, ठीक है, या कुछ और हो रहा है, तो सबके लिए एक दवाई थोड़ी ना खाते हो। सर दर्द के लिए थोड़ा वो आता है अपना क्या कहते हैं क्रोसिन वगैरह होता है, ठीक है, और एक और होती है डिस्प्रिन वगैरह होती है, वो खाते हो, ठीक है। क्रोसिन मेरे ख्याल से जुकाम के लिए होती है, जो सर को फिलहाल हो रखा है, <laughs> ठीक है। तो अलग अलग मतलब डिसीज़ के लिए हम दवाई भी अलग अलग खाते हैं। तो ये तो फिर भी अलग अलग ऑर्गेनिज्म है, इनके लिए तो हमें लोगों को अलग अलग क्या कहते हैं मेडिसिन देखनी पड़ेगी या बनानी पड़ेगी। तो इस चक्कर में हमने इनको अलग अलग कैटेगरीज में डिवाइड किया है। और मुझे ये बात पता है कि आप इस चीज़ को अच्छे तरीके से समझ चुके हैं कि हाँ भाई चलो ठीक है, ये रीज़न था, ओके। अच्छा, अब आगे चलते हैं। अब एक और सवाल उठता है, ठीक है, आगे मीन्स ऑफ स्प्रेड पे बाद में आएंगे, ठीक है, चलो वो आगे देख लेंगे, ठीक है, हमारा आगे आएगा वो। हम लोगों ने चार ग्रुप्स पढ़ लिए हैं, ठीक है। अब मीन्स ऑफ स्प्रेड की कैसे बीमारियां फैलती है उसके बारे में जानेंगे। फिर ना एक सवाल हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है कि क्यों ऐसा क्यों होता है कि बैक्टीरिया की दवाई बनाना, फंगस की दवाई बनाना, प्रोटोजोआ की दवाई बनाना काफ़ी आसान होता है, लेकिन जो हमारा वायरस होता है उसकी दवाई बनाना काफ़ी मुश्किल होता है। तो ये सबसे तो कंपेयर नहीं करते हैं, बट क्वेश्चन पूछते हैं कि भाई बैक्टीरिया की दवाई बनाना काफ़ी आसान है लेकिन वायरस की दवाई बनाना काफ़ी मुश्किल है, ऐसा क्यों है? तो इस क्यों का भी जवाब हम लोग आज के लेक्चर में ढूंढेंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं कि किस तरीके से बीमारियां फैलती है। और सर ने बहुत ही महंगी महंगी क्या कहते हैं यहाँ पे वीडियोस लगा रही हैं, तो आप लोगों को चुटकियों में यूँ समझ में आएगा और कुछ दिक्कत भी नहीं होगी, ठीक है। तो देखो बीमारी कैसे स्प्रेड कर सकती है, बहुत ही सिंपल सा। अरे यार अब यहाँ से कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है, कुछ रट्टा मारने की जरूरत नहीं है, बहुत आसान है यार। अगर तुम्हें क्या कहते हैं कॉमन कोल्ड और कफ हो रहा है, ठीक है, जैसे कि आजकल क्या कहते हैं कोई भी मतलब कि आपके आसपास जो है घर में किसी को खांसी जुकाम हो रहा है, अब अगर वो खांस देगा तो हवा के थ्रू बीमारियां फैलेगी नहीं फैलेगी? अब जैसे यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा व्यक्ति जो है मतलब जो भी पर्सन है, इसको कॉमन कोल्ड कफ हो रहा था, अब इसने छींका तो छींका तो ये जो ड्रॉपलेट्स हैं, ठीक है, ये उड़ करके आगे तक गई। अब इसको दूसरा अनइन्फेक्टेड पर्सन जो है वो क्या कर लेगा, इनहेल कर लेगा। मान लेते हैं कि this is infected person, this one is infected person and this one is, this one was, ठीक है, अनइन्फेक्टेड पर्सन। अब तो ये भी इन्फेक्टेड हो चुका है, ये लो। अब देखो ये इन्फेक्टेड है, वो अनइन्फेक्टेड है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो it can spread through air, कैसे फैल सकती है, एयर के थ्रू स्प्रेड कर सकती है। इसने छींका या इसने खांसा तो जो ड्रॉपलेट्स हैं, जो मुंह से निकल करके ड्रॉपलेट्स हैं, वो देख सकते हैं एयर के थ्रू इधर उधर जाएगी और हो सकता है उसको सामने कोई अनइन्फेक्टेड पर्सन जो है इनहेल कर ले। तो इस ड्रॉपलेट के अंदर जो हमारा बैक्टीरिया है या इसके अंदर जो हमारा वायरस है वो क्या करेगा, या इसके अंदर हमारा जो वायरस है, और सिंपल टर्म्स में हम कह सकते हैं इसके अंदर हमारा जो माइक्रोब है वो एंटर कर जाएगा किसके अंदर, इस इंसान के अंदर, और ये भी हमारा कैसा हो जाएगा, अब इन्फेक्टेड हो जाएगा, ठीक है, पहला। अच्छा, अब ऐसी डिसीज जो बात करते टाइम या कम्युनिकेट करते टाइम फैलती है उसको हम कहते हैं कम्युनिकेबल डिसीज। अब आप किसी से बात करें, आपने, आपको जुकाम है, आप किसी से बात करें, आपने छींक दिया, आपने मुंह पे हाथ भी नहीं रखा, छींक दिया, भाई तबाही मचा दी, हर जगह ड्रॉपलेट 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 हर जगह, ठीक है। अब एग्जाम्पल के तौर पे अगर अपनी क्लास में बैठे हैं, आपको लग रहा होगा कि अगर मैं छींकूंगा तो उससे सिर्फ मेरे आसपास के लोगों को ही तकलीफ होगी, नहीं भाई, पूरे आसपास में जितने भी क्लास के बच्चे हैं ना, सब तक ड्रॉपलेट्स पहुंच जाती हैं, ठीक है। अब उनको जुकाम हो या ना हो वो बात की बात है। बात की बात क्यों है अगेन, क्योंकि कुछ लोगों का थोड़ा इम्यून सिस्टम, हमने इसके बारे में बात करी थी, ठीक है, तो कुछ लोगों का हमारा इम्यून सिस्टम जो होता है, बॉडी का जो सिस्टम होता है थोड़ा पावरफुल होता है, तो उनको डिसीज नहीं होती है, ओके। अच्छा, सो जब माइक्रोबियल एजेंट्स जो होते हैं can commonly move from an affected person to someone else, उसको हम कहते हैं कम्युनिकेबल डिसीज, ठीक है। अगर आपको याद होगा तो हमने इससे मिलती जुलती एक और डिसीज पढ़ी थी, इन्फेक्शियस डिसीज, ठीक है। इन्फेक्शियस डिसीज भी सेम है, जब माइक्रोब एक पर्सन से दूसरे पर्सन में चले आता है तो उसको हम कहते हैं क्या, इन्फेक्शियस डिसीज। अच्छा, इसका अपोजिट क्या होगा? जब कोई डिसीज अगर ना फैले, कम्युनिकेशन करते टाइम ना फैले, तो उसका अपोजिट क्या हो जाएगा? यहां पे आ जाएगा हमारा नॉन कम्युनिकेबल, नॉन कम्युनिकेबल, ठीक है, और कह सकते हैं इसको non infectious, non infectious, non communicable और नॉन इन्फेक्शियस, ठीक है, ये कह सकते हैं हम। अच्छा, तो कम्युनिकेबल और नॉन कम्युनिकेबल में कुछ ऐसा खास वो नहीं है, ठीक है, कुछ नया चीज नहीं है। इन्फेक्शियस के लिए एक और शब्द बना दिया है कम्युनिकेबल, नॉन इन्फेक्शियस के लिए एक और शब्द बना दिया है नॉन कम्युनिकेबल। बस नाम से ही पता लग रहा है, जो कम्युनिकेशन करते टाइम डिसीज फैले वो हमारी कम्युनिकेबल हो जाएगी, जो ना फैले वो नॉन कम्युनिकेबल हो जाएगी। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। सो, अब यहाँ पे हमारे क्वेश्चन है एंड उम्मीद करते हैं कि आप इसका आंसर जो है अच्छे तरीके से देंगे। सो, क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है, ध्यान से देखना है। Infectious disease are also known as communicable, non communicable, both A and B, या दिमाग में आ नहीं रहा, ठीक है, और दिमाग में आना तो पूरा पूरा चाहिए क्योंकि सर ने बहुत ही प्यारे तरीके से आपको सारी चीजें बताई हैं, तो दिमाग में पूरा आना चाहिए, आधा भी नहीं आना चाहिए। चलिए आपके पास इसको करने के लिए पंद्रह सेकंड्स है, जल्दी से आंसर मार्क करेंगे, उसके बाद हम लोग आगे चलते हैं। ठीक है, जल्दी से क्वेश्चन पढ़ो, मैं यहीं पे हूं, जल्दी पढ़ो क्वेश्चन। दस सेकंड बचे हैं अब, चलो four three two and one, that's it, that's it, that's it. So infectious disease जो होते हैं they are also known as, they are also known as communicable disease. So option number यहाँ पे हमारा ए जो है this is the correct choice. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। और नेक्स्ट, अच्छा सॉरी, नेक्स्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं, आप लोगों के सामने डायग्राम भी है कि जब कोई इंसान छींक मारता है, ठीक है, तो जो लार्ज ड्रॉपलेट्स होती हैं, कह सकते हैं जो हैवी ड्रॉपलेट्स होती हैं, ठीक है, जब आप छींक मारते हैं, अब ड्रॉपलेट्स बच्चे सोच लेंगे ड्रॉपलेट्स क्या है, ड्रॉपलेट्स क्या है, भैया एक बार छींक मार के देखो तो सही हाथ पे, ठीक है, पानी की हल्की हल्की बूंदें आ जाएंगी, ठीक है, तो उसको हम ड्रॉपलेट कहते हैं। ओके, अब जो मोटी बूंद होती है वो तो पास में ही गिर जाती है, मोटी बूंद जो होती है वो तो पास में ही गिर जाती है, ठीक है, यहाँ पे लिखा है large droplets settle down in few seconds, ठीक है, लेकिन जो स्मॉल ड्रॉपलेट्स होती हैं ये जाती हैं दूर तक, ठीक है, यहाँ पे हो सकता है देखो चार मीटर तक भी, और कभी-कभी droplets nuclei carried in air for current for hours. तो जो स्मॉल ड्रॉपलेट्स होती हैं बहुत ज़्यादा स्मॉल, ठीक है, वो बेसिकली कितने घंटों के लिए, मतलब बेसिकली कह सकते हो तीन चार घंटे के लिए एयर में भी ट्रैवल करती रहती है। देख रहे हो? सो, जो लार्ज ड्रॉपलेट्स हैं, यार जाहिर सी बात है ना कि अगर कोई भारी चीज है नीचे आ जाएगी ना, अगर कोई लाइट है तो उसको नीचे आने में थोड़ा टाइम लगेगा, है ना। तो जो लाइट ड्रॉपलेट्स है वो हवा में उड़ती रहती है, हवा उसको उड़ाती रहती है, उड़ाती रहती है और दूर तक लेकर के चली जाती है, ठीक है। तो ड्रॉपलेट्स के थ्रू या एयर के थ्रू जो एयरबॉर्न डिसीज होती है, कह सकते हैं जो हमारी ऐसी डिसीज है जिसको हम छींकते हैं, खांसते हैं, तो एयर के थ्रू डिसीज जो है बहुत फैलती है। तो पहला मीन्स ऑफ स्प्रेड हो गया हमारा स्प्रेड थ्रू एयर, ठीक है। अच्छा, अब ये जो एयरबॉर्न डिसीज है ये किन जगहों पे ज़्यादा फैलेंगी, या हम लोगों को अगर इन डिसीज से, चलो वो तो प्रिवेंशन में बताऊंगा मैं, बट किन जगह पे ज़्यादा फैलेगी।
अगर यहाँ पे जैसे मान लेते हैं कि अभी इनकी पार्टी चल रही है, ठीक है, बहुत ज़्यादा खुश हैं, बहुत ज़्यादा ही क्या कहते हैं नाच गाने वाली चीज़ चल रही है। मान लो किस, किसी इंसान को यहाँ पे बुखार है और बहुत ही खतरनाक वाला, और वो भी अभी नाच वाच रहा है, ठीक है, सब कुछ बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं है। गलती से अब उस इंसान ने, गलती से अब उस इंसान ने क्या करा, उस इंसान ने यहाँ पर छींक दिया, यानी कि स्नीज कर दिया। अब यहाँ पे कम से कम तकरीबन पाँच छः सौ लोग होंगे, ठीक है, और उसने गलती से दस बारी भी छींक दिया ना, तो ये पाँच छः सौ लोग जो है एक साथ जुकाम लेकर के जाएंगे। तो ज़रूरी नहीं है कि हाँ भाई <coughs> ज़रूरी नहीं है कि सबको हो जाए, बट हाँ चांसेस हैं कि यहाँ पे बहुत सारे लोग जो हैं उसके आसपास के कम से कम पचास साठ लोग तो मान लो, अगर उसने दस पंद्रह बारी छींक दिया है तो वो ज़रूर डेफिनेटली जुकाम लेकर के जाने वाले हैं। तो आए तो वो पैसे दे करके थे शो देखने, अब पैसे दे करके वो लेकर के जा रहे हैं अपने साथ बीमारी, ठीक है, कह सकते हैं फीवर। तो ये तो गलत हो गया, नाइंसाफ़ी हो गई। तो क्राउडेड प्लेस के अंदर ये जो एयरबॉर्न डिसीज़ होती है, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा ही तरीके खतरनाक तरीके से फैलती है, ठीक है। कहाँ पे? क्राउडेड प्लेसेस में, जहाँ पे बहुत भीड़ भाड़ होती है, ठीक है, वहाँ पे एयरबॉर्न डिसीज, एयरबॉर्न डिसीज जो है बहुत खतरनाक तरीके से फैलती है, ठीक है। तो स्प्रेड करती है कैसे? रैपिडली। अच्छा जी, अब आगे चलते हैं, अब बढ़ते हैं हम लोग आगे। स्प्रेड करती है कैसे? रैपिडली। अब आगे चलते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे क्या बोला गया है कि disease can also spread through water. अच्छा, मैं अब ऐसे मत समझना कि वाटर का मतलब कि साफ पानी से डिसीज फैलेगी। I am talking about contaminated water, नीचे वैसे लिखा भी है, ठीक है। कब फैलती है? Occurs if excreta from someone suffering from an infectious gut disease such as cholera get mixed with the drinking water used by people living nearby. अब होता क्या है, मान लो किसी को गट डिसीज हो रही है। अब गट डिसीज कौन सी होती है? गट जो होता है हमारा, वो हम कहते हैं डाइजेस्टिव सिस्टम को, ठीक है। तो अगर किसी को डाइजेस्टिव सिस्टम से रिलेटेड डिसीज हो रही है तो होगा क्या, होगा क्या, जब वो वेस्ट मटेरियल निकालेगा, या कह सकते हैं आप किसी के अगर स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर या लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर हमारा क्या है, बैक्टीरिया है, ठीक है। तो अगर किसी की स्मॉल इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन कह लो, ठीक है, स्लैश यहाँ पे लिख देते हैं लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर बैक्टीरिया है, तो जाहिर सी बात है कि जब वो वेस्ट मटेरियल निकालेगा तो उस वेस्ट मटेरियल में क्या होगा, बैक्टीरिया होगा। या अगर मैं बहुत ही साधारण टर्म्स में कह दूं, ठीक है, तो जब वो क्या कहते हैं फॉर इजेशन के लिए जाएगा या पॉटी करने के लिए जाएगा, सो उस वेस्ट मटेरियल के अंदर, ठीक है, क्या होगा, बैक्टीरिया होगा। एंड if in case गलती से, if in case गलती से वो जो वेस्ट मटेरियल है, ठीक है, या जिसको हम एक्सक्रीटा भी कहते हैं, गलती से उसका एक्सक्रीटा जो है पानी के कांटेक्ट में आ गया, ठीक है, गलती से उसका एक्सक्रीटा जो है मान लो <coughs> सॉरी पानी के कांटेक्ट में आ गया तो अब एस्कीटा के अंदर जो बैक्टीरिया था वो आ गया है इस पानी के अंदर। एंड अगर ये पानी जो है कोई इंसान पी लेगा तो क्या उसको डिसीज होगी या नहीं होगी? होगी ना। अरे भाई माइक्रोब इसके अंदर आ चुका है, इसके अंदर पैथोजन आ चुका है, तो अब इसको कोई पी ले, डिसीज तो होगी ही होगी। तो यहाँ पे वही केस देखने को मिल रहा है। अच्छा जी, तो यहाँ पे क्या बोला था कि occurs if excreta from someone suffering from an infectious gut disease such as cholera get mixed with drinking water, ठीक है, used by people near, uh, living near by. तो जब कोई इंसान आसपास यहाँ पे रह रहा है, इसके आसपास यहाँ पे पानी का सप्लाई हो रहा है, अगर इस पानी के अंदर हमारा जो कॉलेरा वाला, कॉलेरा एक डिसीज का नाम बेटा, ठीक है, बैक्टीरिया मिक्स हो जाता है, तो जाहिर सी बात है कि जो इंसान इसको पिएँगे उनको भी वो डिसीज जो है हो जाएगी। तो पानी के थ्रू भी बीमारियाँ फैलती हैं, ठीक है। कॉलेरा की अगर बात करें, कहाँ गया कॉलेरा, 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 ठीक है, जहाँ पे भी लिखा हो ये लिखा हुआ, कॉलेरा की अगर बात करें तो it is caused by Vibrio, Vibrio cholerae, ठीक है। इसके बैक्टीरिया का नाम जो है वो क्या है, इसके बैक्टीरिया का नाम है विब्रियो कॉलेराई। चलो जी, सो अगर अभी तक आपको सब कुछ समझ में आया है, कहीं पे कोई दिक्कत नहीं है, तो बैठे बैठे से बस देखते नहीं रहना है, है ना, कि हाँ सर सब कुछ समझ में आ रहा है, बढ़िया से समझ में आ रहा है, एक एक लाइन समझ में आ रही है। अरे भैया लाइक भी करना होता है, ठीक है, और अगर ज़्यादा ही अच्छा लग रहा है तो कमेंट भी कर देना कि, और ये बात नहीं है कि देखो दो तरीके के लोग हैं, जिनको सब कुछ बढ़िया से समझ में आ रहा है, ठीक है, जिनको आ रहा है हो सकता है कुछ कुछ प्रॉब्लम भी हो, तो कमेंट सेक्शन किस लिए खोला है, तुम्हारे लिए ही खोला है। कमेंट सेक्शन में अपनी जो प्रॉब्लम्स हैं वो बता सकते हैं, ठीक है। और किसी को एक्सेप्शनली ही ज़्यादा ही अच्छा लग गया कि हाँ सर ने जो भी बताया अभी तक सबको समझ में आया है, या सर के तीनों लेक्चर्स जो भी अगर किसी ने ये पहली बार देख रहा है तो उसके पुराने लेक्चर्स भी हैं, दो लेक्चर्स और हैं वो भी देख लो, ठीक है। कुछ एक्सेप्शनली ज़्यादा ही पसंद आ गया तो तुम लोग आराम से शेयर भी कर सकते हो, ठीक है, तो कर देना चाहिए बीच बीच में, ठीक है, ताकि दूसरे बच्चे भी पढ़ लें। आगे बढ़ते हैं अब हम, तो पानी के थ्रू भी डिसीज स्प्रेड कर सकती है, एयर हो गया, वाटर हो गया। अच्छा जी, नाउ अब ये थोड़ा सा ना आउट ऑफ द बॉक्स है। आउट ऑफ द बॉक्स क्यों है? अभी हम लोगों ने पढ़ा कि यार पानी के थ्रू डिसीज फैल रही है, एयर के थ्रू डिसीज फैल रही है। अब यहाँ पे क्या बोला गया है, the sexual act is one of the closest physical contact two people can have. Some micro, uh, microbial infections such as syphilis और AIDS that are transmitted by, ठीक है, सेक्सुअल कॉन्टैक्ट। सेक्सुअल कॉन्टैक्ट, तो सेक्सुअल कॉन्टैक्ट और we can say sexual intercourse के दौरान भी या उस वजह से भी बहुत सारे डिसीज फैलती हैं, बहुत सारे माइक्रोबियल इन्फेक्शंस फैलते हैं, जैसे कि सिफिलिस और एड्स, ठीक है। सिफिलिस डिसीज का नाम है, एड्स भी डिसीज का नाम है। इसकी फुल फॉर्म अगर किसी को नहीं पता तो हम बता देते हैं। एड्स जो है, ठीक है, इट इज कॉल्ड, सॉरी, इसका फुल फॉर्म है एक्वायर्ड, एक्वायर्ड इम्यूनो deficiency syndrome, deficiency syndrome, ठीक है। अच्छा, बहुत सारे बच्चे ना, चलो अभी पहले ये लिख देता हूं मैं सिंड्रोम। अच्छा, ये होता किससे है? एचआईवी वायरस से होता है। इसके एजेंट का नाम क्या है? ह्यूमन इम्यूनो, जल्दी से लिख लो, immuno deficiency virus, deficiency virus. अच्छा ठीक है। और अगर सिफिलिस की बात करें, सिफिलिस भी लिखवाई देते हैं, ठीक है, सिफिलिस भी हम लिखवा देते हैं, S Y P H I L I S, it is caused by Treponema, Treponema pallidum. अच्छा जी, तो ये दो डिसीज है, ये इनको डिसीज कॉज करने वाले एजेंट्स हैं, ठीक है, ये डिसीज कॉज करने वाले एजेंट्स हैं, ठीक है। ऐसी डिसीज जो सेक्सुअल कांटेक्ट की वजह से फैलती है, जैसे कि सिफिलिस और एड्स, इन डिसीज को हम क्या कहते हैं? इन डिसीज को हम कहते हैं sexually transmitted disease, sexually transmitted disease कहते हैं। क्या कहते हैं? सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज कहते हैं। ओके, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीजेस कहते हैं, या कुछ भी कह लो। एसटीडी इसका शॉर्ट फॉर्म है, एसटीडी जो है इसका शॉर्ट फॉर्म है। बहुत ही प्यारा, बहुत ही प्यारा। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक वायरस है, ठीक है, जो कि अपना मस्त घूम रहा है। तो एक और बात, हमने क्या बोला कि पानी चलो ठीक है, ठीक है, एंड उसके बाद एयर चलो ठीक है, लेकिन कुछ डिसीज ऐसी हैं जो सेक्सुअल कॉन्टैक्ट के दौरान, सेक्सुअल एक्ट के दौरान, ठीक है, फैलती हैं, जैसे कि सिफिलिस हो गया और एड्स हो गया। इसके बारे में मैंने यहाँ पे लिख दिया है। एंड ऐसी डिसीज जो सेक्सुअल कॉन्टैक्ट के थ्रू फैलती है उसको हम कहते हैं एसटीडीज, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज। बहुत सारे बच्चे अगर चाहते हैं कि सर ये डिसीज जो है सारी की सारी इनके बारे में बता दो, इनका एजेंट का नाम बता दो, ठीक है, क्या होता है इसके अंदर वो बता दो। जैसे कि आप लोगों को पता है कि हमसे पूछा जाता है कि भाई टाइफाइड कैसे होता है, टीबी किससे होता है, ये सारी चीज़ें अगर तुम लोगों को जाननी है तो उसको जानने के लिए तुम लोगों को कमेंट सेक्शन में लिखना पड़ेगा, ठीक है। लाइव चैट अलग है, उसमें नहीं, कमेंट सेक्शन में लिखना पड़ेगा कि सर हमें इसके ऊपर लेक्चर चाहिए, लिस्ट ऑफ डिसीजेस के ऊपर लेक्चर चाहिए। तो नेक्स्ट टाइम आप लोगों के लिए मैं एक लिस्ट ऑफ डिसीजेस के ऊपर भी लेक्चर बना दूंगा। जितनी भी बैक्टीरिया से होने वाली है, फंगस से होने वाली है, वायरस से होने वाली है, प्रोटोजोआ से होने वाली है, एक ही डिसीज के अंदर सब कुछ, सॉरी एक ही <laughs> एक ही डिसीज नहीं, एक ही लेक्चर के अंदर सारी की सारी डिसीजेस खत्म, ठीक है। तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना कि तुम लोगों को चाहिए या नहीं चाहिए। चलो आगे बढ़ते हैं। तो ये हमारे और तरीके हो गए। अच्छा, अब बहुत सारी डिसीज ऐसे भी हैं जो फैलती हैं किसकी वजह से? एनिमल्स की वजह से। एंड एनिमल्स का मतलब ऐसा नहीं कि मतलब बहुत बड़े बड़े एनिमल ले लिए, छोटे छोटे, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं मॉस्किटो हो गया, ठीक है। मॉस्किटो बहुत सारी बीमारियां फैलाता है, जैसे कि आप लोगों ने सुना ही होगा, मलेरिया हो गया, ठीक है, और उसके बाद डेंगू हो गया, ठीक है, एंड फिर चिकनगुनिया हो गया। तो मॉस्किटोज जो है ना, ये बहुत सारी बीमारियां फैलाते हैं, चिकन गुनिया। तो अब सवाल आज सॉरी, ठीक है, तो इसके बारे में पता होना चाहिए। अब ये सारी बीमारियां कौन कौन सी फैल रही है, मॉस्किटो। अच्छा, जब कोई एनिमल, जब कोई एनिमल डिसीज स्प्रेड करता है, जब कोई एनिमल डिसीज स्प्रेड करता है, उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं वेक्टर। क्या कहते हैं उसको, वेक्टर। जब कोई एनिमल, जैसे कि यहाँ पे मॉस्किटो है, वो मलेरिया फैलाता है, डेंगू फैलाता है, चिकनगुनिया फैलाता है, तो हम मॉस्किटो को क्या बोलेंगे, वेक्टर बोलेंगे, ठीक है। अच्छा, और सिर्फ मॉस्किटो नहीं, हाउस फ्लाई वगैरह जो है, ठीक है, हाउस फ्लाई जो नॉर्मल मक्खी होती है घर के अंदर भिन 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 करती रहती है, वो भी बहुत डिसीज फैलाती है, तो वो भी हमारा क्या हो जाएगा, वो भी एक तरीके का वेक्टर है, ठीक है। जो भी कॉकरोच, कॉकरोच भी बहुत सारी बीमारियां फैलाता है, तो कॉकरोच भी क्या है, एक तरीके का वेक्टर है। कोई भी ऐसा एनिमल जो बीमारियां फैलाए वो क्या कहलाता है, <coughs> वो फैलाता है वेक्टर, ठीक है। कोई भी ऐसा एनिमल जो बीमारियां फैलाए वो कहलाता है वेक्टर। I hope यहाँ पे ये पॉइंट क्लियर है। तो हमारे एनिमल्स भी डिसीज को फैलाते हैं। तो चार पॉइंट्स हम लोगों ने पढ़ लिए, ठीक है, air, water, sexual act and mosquitoes, या कह सकते हैं एनिमल्स, ठीक है। अब यहाँ पे भी आप लोग देख सकते हैं बाय डायरेक्ट कॉन्टैक्ट और वी कैन सेक्सुअल कॉन्टैक्ट, ठीक है, एयर। अच्छा, फूड वगैरह के बारे में हम लोग पहले पढ़ चुके हैं यार कि हाँ फूड वगैरह से फैलता है, मॉस्किटो हो गया, ठीक है, एनिमल्स, यहाँ पे लिखा है रेबिड एनिमल्स, ठीक है। तो कुछ कुछ ना यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, रैबिड एनिमल्स कौन से होते हैं, रैबिड का मतलब होता है मैड, ठीक है, या कह सकते हैं पागल, ठीक है। तो पागल कुत्ते वगैरह अगर आपको काट ले तो उससे भी डिसीज हो जाएगी, पागल अगर बंदर आपको काट ले तो उससे भी डिसीज हो जाएगी, ठीक है। अच्छा जी, अब दूसरी बात, यहाँ पे देखो कॉकरोच बना हुआ है, इससे भी होती है, गंदा खाना पानी खा ले उससे भी होती है। अगर आप किसी के यूज्ड, किसी के यूज्ड आर्टिकल्स यूज कर लें, ठीक है, किसी का यूज्ड सामान यूज कर लें, ठीक है, अगर किसी इन्फेक्टेड पर्सन ने कोई सामान यूज करा है और आपने वही सामान को यूज कर लिया तो हो सकता है कि आपको डिसीज हो जाए। बाकी सबके बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं, ठीक है। ये एक डायग्राम जो है एनसीईआरटी का अच्छ-, अच्छे से देख लेना, ठीक है भाई। चलो जी, अब आगे बढ़ते हैं। नाउ अब हम लोगों ने ये पता लगा लिया कि यार बीमारियां इन तरीकों से फैल रही है। नेक्स्ट वाला जो टॉपिक होगा हमारा, क्वेश्चन आ गया, क्वेश्चन नहीं दिखाना पहले। नेक्स्ट वाला जो टॉपिक होगा हमारा प्रिवेंशन ऑफ डिसीज, कि डिसीज से होता है ना कि prevention is better than cure, कि हम लोगों को डिसीज ना हो, कम से कम खुद को बचाने की कोशिश करें। तो डिसीज से कैसे बचें इसके बारे में तुम लोग मुझे बताओगे, क्योंकि मैंने तुम लोगों को बता दिया कि डिसीज जो है इन इन तरीकों से फैल रही है।
ठीक है, एयर से फैल रही है, वाटर से फैल रही है, इन सारी वजहों से फैल रही है, रैबिड एनिमल्स से, मॉस्किटोज वगैरह से, इन सबसे फैल रही है, सेक्सुअल कॉन्टैक्ट से फैल रही है। तो अब सवाल होता है कि इन डिसीज से बचे कैसे, ये इंपॉर्टेंट है और ये तुम मेरे को बताओगे, मैं नहीं बताऊंगा इसमें कुछ भी, ठीक है। चलो पहले आते हैं क्वेश्चन के ऊपर। यहाँ पे देखते हैं means of spread of diseases includes, कौन कौन सी वजहों से डिसीज फैलती है, तो किस किस वजह से फैलती है, through air, through water and mosquitoes के थ्रू, या ऑल ऑफ the above. आप लोगों के पास सिर्फ और सिर्फ 10 सेकंड का समय है। जी हाँ, आपने पहले 15 सेकंड लिए थे बट अब 10 सेकंड का समय है। जल्दी से सॉल्व करके आंसर बताएंगे क्योंकि बहुत ज्यादा इजी क्वेश्चन है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। चलो बताओ। ओके, 5 4 3 2 एंड 1। ठीक है भाई, इतना टाइम काफी होता है, 5 सेकंड बचे थे बस, अब खत्म। ठीक है, सो अब यहां पे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो means of spread of disease हमारे क्या-क्या हो सकते हैं, तो एयर के थ्रू भी फैलती है, वाटर के थ्रू भी फैलती है, एंड वेक्टर्स और we can say mosquito भी डिसीज को फैलाते हैं। तो ऑल ऑफ the above यहाँ पे हो जाएगा हमारा correct choice, option number D. ठीक है, अगर किसी भी आप लोगों को जगह पे प्रॉब्लम होगी, देखो यार feedback as well as appreciation both are welcomes. मैं ये नहीं चाहता कि तुम सिर्फ ये लिखो कि हाँ सर बहुत अच्छा पढ़ाया, सब कुछ समझ में आया। मैं ये भी चाहता हूँ कि आप अपने दिल की बात भी लिखें कि सर यहाँ पे हमें थोड़ी कमी लगी एंड यहाँ पे आपको ये कर देना चाहिए था, तो आप बता सकते हैं। ठीक है, सारी चीज़ के लिए पूरे क्या कहते हैं, दो पूरे हाथ खोल करके स्वा-, मतलब वो होता है ना कि welcome है कि हाँ ठीक है, दोनों हाथों से स्वागत है, ऐसा करके कुछ वो है ना। तो अगर आप अप्रिशिएट करें तो भी ठीक है, अगर आप कुछ बताना चाह रहे हैं कि सर यहाँ पे गड़बड़ हो गई, ठीक है, तो भी ठीक है, हम दोनों चीज़ को इंप्रूव करने की कोशिश करेंगे। ओके, आगे बढ़ते हैं। सो अब प्रिवेंट कैसे कर सकते हैं, देखो प्रिंसिपल ऑफ प्रिवेंशन कैसे कर सकते हैं बताओ। हमने कहा था कि भाई, आ, थोड़ा सा दिमाग लगाओ, ठीक है, और ना मेरा एक सवाल भी, मतलब चलो छोड़ो, मतलब मेरा एक रिक्वेस्ट है, आप एक बारी ना आंखें बंद करके जैसे भी मतलब मैं थोड़ा सा, ठीक है, जब आप इसको देख रहे होंगे तो थोड़ा सा इसको रोक देना एंड क्या कहते हैं थोड़ा सा अपना क्या कहते हैं बेसिकली दिमाग में सोचना कि किस किस तरीके से मैं बीमारी को फैलने से रोक सकता हूं जो मैंने पीछे पड़ा है, ठीक है, प्लीज ऐसा करना। और अगर आप लोगों के दिमाग में वही सारी चीजें आ रही हैं जो मैं बता रहा हूं, यानी कि आप एकदम सही ट्रैक पे चल रहे हैं, आपको सब कुछ समझ में आ रहा है बढ़िया तरीके से, ठीक है। तो अब कौन-कौन सी चीजें हो सकती हैं जिससे हम बीमारी फैलने से रोक सकते हैं। चलिए जी, पहले हम लोगों ने पता पढ़ा था कि भाई एयर से हमारी डिसीज स्प्रेड कर रही है, ठीक है। तो हम लोगों ने देखा था कि अगर हम क्राउडेड प्लेसेस में जाएं, ठीक है, क्राउडेड प्लेसेस में अगर जाएं तो वहां पे डिसीज ज्यादा फैलती है। तो हम क्या कर सकते हैं, हम अवॉइड कर सकते हैं ऐसी भीड़ भाड़ वाली जगह पे जाने से। अगर हम क्राउडेड प्लेसेस में जाने से अवॉइड करेंगे तो हमें हो सकता है कि एयर वाली डिसीज जो है या एयर से फैलने वाली डिसीज ना हो।
ठीक है। या अगर हम लोग जा भी रहे हैं तो मास्क वगैरह पहन सकते हैं, ठीक है। क्या कर सकते हैं, मास्क वगैरह पहन सकते हैं कि हमारे मुंह के अंदर या नाक के थ्रू कोई बैक्टीरिया या वायरस एंटर ना करे। हमने देखा था कि वाटर से, ठीक है, गंदे पानी से डिसीज फैल रही थी, तो we should always go for, ठीक है, we should always go for clean water, ठीक है। अब आप यहाँ पे कहेंगे कि भाई हमारे कंट्रोल में कैसे है क्लीन वाटर पीना, I know आपके कंट्रोल में नहीं है, बट आप अपने क्या कहते हैं एनडीएमसी वाले, मतलब जो भी अपने म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन होता है उधर का, उनसे जाकर के बात कर सकते हैं कि हाँ भाई हमारे यहाँ पे ऐसे गंदा पानी आ रहा है, लोग बीमार पड़ रहे हैं, तो आप देखिए, ठीक है, कि कैसे उसको ठीक कर सकते हैं। अच्छा, अब मॉस्किटो से डिसीज फैल रही थी, ठीक है, तो मॉस्किटो जो होते हैं हमारे, इनको पैदा होने के लिए पानी चाहिए होता है, ठीक है। आप लोगों ने सुना भी होगा आपके मोहल्ले में क्या कहते हैं, आते होंगे गवर्नमेंट से कुछ लोग स्पीकर लेके बड़ा सा कि हाँ भाई अपने घर के बाहर पानी इकट्ठा ना होने दे, गड्ढे में पानी ना इकट्ठा होने दे, कूलर में पानी ना इकट्ठा होने दे, क्योंकि मॉस्किटोस उसके अंदर पैदा होते हैं। तो आप लोग क्या कर सकते हैं, ठीक है, जहाँ पे भी पानी इकट्ठा हो रखा है उसको क्लीन कर सकते हैं, अपने घर के आसपास ही कर लो, ठीक है। बाकी मॉस्किटो रिपेलेंट क्रीम आती है, मॉस्किटो रिपेलेंट, ठीक है, या आप लोग मॉस्किटो नेट वगैरह जो है, ठीक है, मच्छरदानी, उसको भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत सारी बेसिक्स बेसिक्स चीज़ है यार, ये आप खुद से भी कर सकते हैं। हो सकता है कि बहुत सारे बच्चे तो उनको मेरे से भी क्या कहते हैं ज़्यादा ही आइडियाज़ दिमाग में आ रहे होंगे, ठीक है। रही बात सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज़ की, तो उसको हम क्या कहते हैं अवॉइड कर सकते हैं बाय सम मेथड्स की, हाँ भाई ठीक है, अपने सेक्सुअल एक्टिविटीज़ में या उन लोगों के साथ सेक्सुअल एक्टिविटी में इन्वॉल्व ना हो जिनको वो डिसीज़ हैं, ठीक है। तो हम ये ऐसा कर सकते हैं कि वी शुड, ठीक है, बिफोर हैविंग सेक्सुअल कॉन्टैक्ट हम क्या कर सकते हैं, we should go for test, we should go for test, ठीक है, एंड चेक कि भाई क्या सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज है या नहीं, क्या वो पर्सन जो है एसटीडी से सफ़र कर रहा है या नहीं। अगर नहीं सफ़र कर रहा तो ठीक है, ठीक है, एक टेस्ट करवाने में तो क्या दिक्कत है। अगर आपका कोई पार्टनर है and if he और she suffering from क्या कहते हैं एसटीडी या जो भी, अगर चेक भी करना है तो एक बार टेस्ट कराने में क्या दिक्कत है, टेस्ट करवा सकते हैं, है ना। तो ये भी सारी चीज़ें कर सकते हैं। अच्छा जी, यहाँ तक अब सारी बात क्लियर है। ये प्रिंसिपल ऑफ प्रिवेंशन यहाँ पे पूरा का पूरा क्लियर है कि हमें इन सारी मतलब वजहों से, ठीक है, हम लोग क्या कर सकते हैं, डिसीज को रोक सकते हैं। और जो फूड वगैरह था, ठीक है, फूड वगैरह था तो वी शुड वॉश क्या कहते हैं वेजिटेबल्स वगैरह, ये सब कुछ बेसिक है यार कि सब्जियों को धो ले करो ताकि उसके ऊपर वो ना हो, ठीक है। अब किसी ने खाने के ऊपर छींक मार दिया है तो उसका तो कुछ कर नहीं सकते हैं, ओके, बट ये सब कुछ बेसिक है।
ओके, नोट कर लो उसको जल्दी से, जल्दी से नोट कर लो उसको। चलो अच्छा, एक पॉइंट जो है मुझे यहाँ पे ऐड करना है, ठीक है। यहाँ पे प्रिवेंशन हमारा पूरा का पूरा कंप्लीट होता है, इसके अंदर आप लोग पॉइंट्स और ऐड कर सकते हैं, बाकी इतने पॉइंट्स भी हमारे ठीक हैं। अब एक पॉइंट मुझे और ऐड करना है, it is not part of principle of prevention, but मैं यहाँ पे कुछ बताना चाहता हूँ आपको। जो हम लोग पढ़ रहे थे किसके बारे में, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज के बारे में, ठीक है, जैसे कि हमारा एड्स हो गया, एड्स के बारे में। तो एड्स जो है ये सिर्फ सेक्सुअल कॉन्टैक्ट से ही नहीं फैलता है, ये सिर्फ सेक्सुअल कॉन्टैक्ट से ही नहीं फैलता है, this is not the only reason. इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, हो सकता है आप लोगों के काम आए एग्जाम में। एड्स जो है वो ब्लड ट्रांसफ्यूजन से भी फैलता है, ठीक है। अगर मान लो किसी इन्फेक्टेड एड्स पर्सन से ट्रांसफ्यूजन, किसी अनइन्फेक्टेड पर्सन के अंदर हमने ब्लड डाल दिया, ठीक है, अगर एड, एड्स पर्सन से हमने नॉन एड्स पर्सन में ब्लड डाल दिया तो उसके अंदर भी डिसीज हो जाएगी, ठीक है। अगर मदर को एड्स है, अगर मदर को एड्स है, ठीक है, और उनको फिर क्या होता है, बेबी होता है, उनको बेबी होता है, तो जब मदर ब्रेस्ट फीड करेंगी, ठीक है, जब मदर क्या करेंगी, ब्रेस्ट फीडिंग करेंगी या बेबी को मिल्क पिलाएँगी, ठीक है, तो उस दौरान, ठीक है, मदर के मिल्क से, मदर के मिल्क से बेबी के अंदर भी वायरस चले जाता है। क्या होता है, मदर के मिल्क से, यहां पे लिख देते हैं, मदर के मिल्क से बेबी में भी वायरस चले जाता है, बेबी में वायरस चले जाता है और उसको भी एड्स हो जाता है। तो ये और भी तरीके हैं जिसकी वजह से क्या हो सकता है, एड्स हो सकता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में प्लीज याद रखना, इट इज इंपॉर्टेंट। यहां तक this topic is finished. Now अब हम पढ़ेंगे organ and tissue specific manifestations के बारे में। What are organs and tissue specific manifestations. अब देखो सिंपल सी बात है, हमारे को कोई भी ऑर्गेनिज्म, सर कोई भी माइक्रोब होता है अलग अलग तरीके से अफेक्ट करता है। अब एग्जांपल के तौर पे अगर कोई बैक्टीरिया जो है, कोई पैथोजन जो है, वो माउथ से एंट्री लेता है हमारे बॉडी के अंदर, ठीक है, माउथ से एंट्री लेता है हमारी बॉडी के अंदर, तो ये कहां पे जाएगा, ये जाएगा हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में, डाइजेस्टिव सिस्टम में, या आप कह सकते हैं ये जाएगा किसके अंदर, गट के अंदर। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे मान लो टाइफाइड, ठीक है, टाइफाइड का जो बैक्टीरिया होता है, typhoid is caused by Salmonella typhi. अब ये छोटी-छोटी बातें जो है ना, ये बहुत ज़रूरी होती हैं, तो आप लोगों को अगर वो लेक्चर चाहिए, ठीक है, कौन सा लेक्चर, जो जिसमें मैं आपको सारी डिसीज बताऊं, ठीक है, जिसमें क्या कहते हैं मैं आप लोगों को पूरी डिसीज की लिस्ट बताऊं कि ये बैक्टीरियल है, ये वायरल है, ये सब कुछ अगर वो चाहिए, तो पहली बात तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना पड़ेगा, ठीक है, अच्छे से लाइक्स इस वीडियो पे लेकर के आने पड़ेंगे और कमेंट सेक्शन में बताना पड़ेगा कि सर हमें वो वीडियो चाहिए।
क्योंकि जैसे मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ ना कि हाँ मेरे को याद है कि typhoid is caused by Salmonella typhi, मैं चाहता हूँ कि तुम्हें भी ऐसे याद हो जाए, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट होगा वो वीडियो, उसके अंदर सब की सब डिसीज होंगी और कुछ भी नहीं, ठीक है। चलिए आगे आते हैं। सो टाइफाइड जो होता है ये माउथ से एंटर करता है और ये जाता है कहाँ पे, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर, स्मॉल इंटेस्टाइन में। एंड जाहिर सी बात है कि अगर ये स्मॉल इंटेस्टाइन में जा रहा है तो प्रॉब्लम्स भी कौन सी कॉज करेगा, डाइजेशन से एसोसिएटेड प्रॉब्लम कॉज करेगा, या कह सकते हैं इसकी वजह से लूज मोशंस वगैरह फील होंगे, ठीक है, वो सारी चीजें होंगी। एग्जाम्पल के तौर पे एक और ले लो, अभी हम लोग विब्रियो के बारे में पढ़ रहे थे। विब्रियो जो है अगर ये एंटर कर रहा है माउथ से, कंटेमिनेटेड फूड एंड वाटर, तो ये भी कहाँ पे जाता है, ये भी स्मॉल इंटेस्टाइन में जाता है। और ये भी प्रॉब्लम कौन सी कॉज करता है, डायरिया वगैरह करता है, और we can say loose motions वगैरह करता है, लूज मोशंस हो गए, ठीक है, वॉमिटिंग हो गया, तो ये सारी चीजें होती हैं। तो इससे हमें क्या पता लगता है, दो चीजें हो रही हैं, दो चीजें हो रही हैं। पहली बात तो ये कि अगर कोई माउथ से एंट्री ले रहा है तो वो तो जाएगा कहाँ पे, जाएगा डाइजेस्टिव सिस्टम में। दूसरी बात, जिस ऑर्गन में माइक्रोब रहता है वो डिसीज भी वही से ही एसोसिएटेड कर, सॉरी, डिसीज भी उसी से रिलेटेड कॉज करता है। हमारा एक और है जॉन्डिस कॉज करने वाला जो हमारा वायरस है, जॉन्डिस कॉज करने वाला वायरस जो है ये भी एंटर करता है माउथ से, बट ये पहुंच जाता है थोड़ा लिवर के पास, ये लिवर के पास पहुंच जाता है, ठीक है। तो अब ये लिवर से रिलेटेड डिसीज कॉज करता है, ठीक है। लिवर जो है ना एक लिक्विड बनाता है जिसको हम कहते हैं बाइल। लिवर जो हमारा एक लिक्विड बनाता है बाइल, और जॉन्डिस को हिंदी में कहते हैं हम पीलिया, ठीक है, इसको हम कहते हैं पीलिया। इस कंडीशन में आपकी बॉडी जो है येलो येलो सी होने लग जाती है, ठीक है। इस कंडीशन में आपकी बॉडी जो है येलो येलो डर्टी फेलो जैसी हो जाती है, और we can say yellowish हो जाती है, ठीक है। तो क्यों होती है? क्योंकि ये जो लिवर है हमारा ये फालतू या कह सकते हैं एक्सेस में बाइल बनाता है, और इस बाइल का रंग क्या है, इस बाइल का रंग है येलो। तो अगर ये क्या कहते हैं बॉडी के अंदर ज्यादा बनेगा तो बॉडी जो होगी कैसी हो जाएगी, येलोइश हो जाएगी। तो जहां पे आप देख रहे हैं कि भाई जिस भी जगह पे हमारा पैथोजन जा रहा है, जिस भी जगह पे जो एजेंट जा रहा है, डिसीज भी वहीं से रिलेटेड हो रही है। माउथ में अगर बात करें टाइफाइड की तो स्मॉल इंटेस्टाइन में गया तो यहाँ पे भी लूज मोशन वॉमिटिंग जैसा केस होता है। विब्रियो में भी लूज मोशन और वॉमिटिंग केस होता है, ठीक है। लिवर में गया तो बाइल ज़्यादा बना दिया, क्योंकि लिवर एक लिक्विड बनाता है जिसको हम कहते हैं बाइल, वो ज़्यादा बन गया, तो उन्हीं ऑर्गन्स को अफेक्ट कर रहा है। तो आप इनडायरेक्टली ये भी कह सकते हैं, अगर मैं बोलूँ कि यार तुम्हारे लिवर में दिक्कत है, तो आप ये बता सकते हैं, आपकी मैं आपको बोलूँ कि यार तुम लोगों को वॉमिटिंग और लूज मोशंस लगे हैं, तो मैं अगर तुमसे पूछूंगा कि भाई कौन सा ऑर्गन अफेक्ट हुआ होगा, तो आप बता सकते हैं कि हाँ भाई हमारा जो है स्मॉल इंटेस्टाइन या डाइजेस्टिव सिस्टम के ऊपर अफेक्ट आया है। हो सकता है कुछ हमारे बैक्टीरिया जो हैं वो नोज से एंटर कर जाए, ठीक है, इस केस में ये अफेक्ट करेंगे किसको? रेस्पिरेटरी सिस्टम को। इस केस में ये अफेक्ट करेंगे किसको? रेस्पिरेटरी सिस्टम को। और यहाँ पे हम लोगों को सफ़र करना पड़ेगा फ्रॉम ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स। अरे कुछ झूठ थोड़ी ना बोल रहे हैं यार, कुछ गलत थोड़ी ना बोल रहे हैं, लॉजिकल बात कर रहे हैं। अगर नाक से कोई बैक्टीरिया एंटर कर रहा है, वो जाएगा हमारे कहाँ पे? लंग्स के पास या रेस्पिरेटरी सिस्टम के पास, और उन्हीं को तो अफेक्ट करेगा। जैसे कि हमारा ट्यूबरक्लोसिस हो गया, ठीक है, ट्यूबरक्लोसिस जो है हमारा, इसका शॉर्ट फॉर्म जो है वो होता है टीबी। बच्चे इसको टीबी टीबी बोलते रहते हैं। This is TB caused by mycobacterium tuberculosis. किससे होता है? मैं यहाँ पे नीचे लिख देता हूँ, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस। अब यार ये जो बैक्टीरिया है हमारा जा रहा है कहाँ पे? लंग्स के अंदर, तो जाहिर सी बात है कि परेशानी भी तो वहीं पे कॉज करेगा ना। और लंग्स हमारा किससे रिलेटेड होता है? रेस्पिरेशन से या सांस लेने से। तो हम लोगों को कैसी प्रॉब्लम होगी? ब्रीदिंग प्रॉब्लम होगी ना। लॉजिकल है ना, कुछ गलत थोड़ी ना बोल रहे हैं। जिस ऑर्गन को अफेक्ट करेगा डिसीज भी तो उसी से रिलेटेड होगी, सिम्टम भी तो उसी से रिलेटेड होंगे, कुछ अलग से थोड़ी ना आएंगे। आप भी एग्री करते हैं इस बात से? तो ऐसा तो है नहीं कि सर कुछ फालतू की बात कर रहे हैं। यानी कि अगर मैं आपको बोलूं कि यार, या अगर आप लोगों को ऐसा फील हो कि आप लोगों को सांस लेने में दिक्कत आ रही है, that means कि आप लोगों को जो लंग्स हैं उसके ऊपर बैक्टीरिया ने या पैथोजन ने हमला किया है, या वो पार्ट कहीं ना कहीं इन्वॉल्व है इन डिसीज। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये बात समझ में आ रही है। बढ़ते हैं हम लोग आगे। नेक्स्ट यहाँ पे देखो, अगर मॉस्किटो वगैरह आप लोगों को काट ले, ठीक है, तो क्या केस होता है, क्या केस नहीं होता, उसके बारे में भी हम लोग जानेंगे। ठीक है, अब मॉस्किटो अगर काट रहा है तो डिसीज जो है किस में जाएगी, या हमारा जो वायरस या बैक्टीरिया किस में जाएगा? ब्लड में जाएगा। किस में जाएगा? ब्लड में जाएगा। अब ब्लड में जा रहा है तो जाहिर सी बात है कि ब्लड के अंदर कुछ ना कुछ दिक्कत करेगा। जैसे कि अगर मैं बात करूं किसकी, डेंगू के केस में। डेंगू के केस में क्या कहते हैं भाई, तुम्हारी बॉडी के प्लेटलेट्स कम हो गए हैं। ठीक है, प्लेटलेट्स क्या होते हैं? ब्लड का सेल है। अगर आपको पता होगा तो हमारी ब्लड के अंदर होते हैं आरबीसीज एंड डब्ल्यूबीसीज और प्लेटलेट्स। तो आप कहते हैं कि आपकी बॉडी के प्लेटलेट्स कम हो गए हैं। ठीक है, तो जाहिर सी बात है कि ये जो मच्छर है, देख सकते हैं आप लोग, ठीक है, मतलब ब्लड सक करके कितना तो मोटा हो गया है पूरा का पूरा, और ये ब्लड सक करता है और उसके अंदर जो पैथोजेंस होते हैं वो डाल देता है ह्यूमन बॉडी के अंदर। ठीक है, तो बहुत ही खतरनाक चीज़ है ये, और इस केस में हम लोगों को काफ़ी प्रॉब्लम होती है, बहुत सारी डिसीज होती है, जैसे कि हमने बताया था पहले भी, मलेरिया हो गया, डेंगू हो गया, चिकनगुनिया हो गया, ये सारी की सारी मॉस्किटो से फैलती है। इस केस में हमारा ब्लड जो है वो उसके अंदर ऑर्गेनाइट कर, मतलब उसके अंदर हमारा वायरस आ रहा है या पैथोजन, <laughs> वायरस छोड़ो, माइक्रोब उसके अंदर आ रहा है, एंड हो सकता है कि वो कहाँ पे रहे कहाँ पे ना रहे, उसके ऊपर डिपेंड करता है, पूरी बॉडी के अंदर फ्लो करेगा। तो ये होता है कि अगर डिफरेंट जगह से कोई हमारा माइक्रोब एंटर कर रहा है तो अलग-अलग इफेक्ट्स हम लोगों को देखने को मिलते हैं, अलग-अलग ऑर्गन पे अलग-अलग काम देखने को मिलते हैं हम लोगों को। That's it. ठीक है, चलिए जी, सो Signs and symptoms of disease will thus depend upon करेंगे किसके ऊपर, द टिश्यूज और ऑर्गन्स विच माइक्रोब टारगेट। तो यही बात बोली गई है कि भाई साइंस एंड सिम्टम्स जो होंगे वो किसके ऊपर डिपेंड करेंगे, जो हमारा माइक्रोब टिश्यू को या हमारे ऑर्गन को क्या कर रहा है, हमला कर रहा है, कह सकते हैं उसके ऊपर इफेक्ट दिखा रहा है, ये टारगेट कर रहा है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि भाई अगर आप लोगों का कोई माइक्रोब जो है वो लंग्स के पास गया, ठीक है, एंड आप सोचें कि भाई आपको डाइजेशन में दिक्कत आ रही है, ऐसा नहीं होगा यार। डाइजेशन का और लंग्स का तो कोई रोल ही नहीं है ना आपस में, ठीक है। डाइजेशन के लिए हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम है, अगर कोई माइक्रोब लंग्स में गया तो ब्रीदिंग प्रॉब्लम कॉज करेगा। तो आप लोग पता लगा सकते हैं, कल को अगर आपको ब्रीदिंग प्रॉब्लम हो रही है तो कहीं ना कहीं आप ये बोल सकते हैं कि यार मेरे रेस्पिरेटरी सिस्टम में दिक्कत है। अगर आपको लूज मोशंस आ रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप लोगों को ये बोल सकते हैं, आप डॉक्टर को भी बोल सकते हैं कि भाई डॉक्टर जी मेरे ना <clears throat> digestive system में मेरे ख्याल से बैक्टीरिया है। एक बारी को डॉक्टर भी सुन करके थोड़ा सा हैरान हो जाएगा कि यार इसको कैसे पता कि इसके डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर बैक्टीरिया है, ठीक है। तो तुम उसको ट्राई भी कर सकते हो, तुम्हें रिजल्ट्स भी पता लग जाएंगे। ओके, चलिए जी, एक कुछ पॉइंट्स हैं यहाँ पे देख सकते हैं। In addition to tissue specific effects on infectious disease, there will be some other common effects too. ये जो ऑर्गन और टिश्यू स्पेसिफिक इफेक्ट्स हैं या जो रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स थी या जो डाइजेस्टिव सिस्टम की प्रॉब्लम्स थी, ये तो होंगी ही होंगी, बट कुछ साथ में अलग थोड़े छोटे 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 इफेक्ट्स भी देखने को मिलते हैं। जैसे कि सबसे पहले यहाँ पे देखिए, most of these common effects depend करते हैं किसके ऊपर, ऑन the fact कि जो बॉडी का इम्यून सिस्टम है, ठीक है, वो एक्टिवेट हो जाएगा in response to infection. Immune system के बारे में हम लोग पहले पढ़ चुके हैं। हमारी बॉडी के अंदर कुछ ऐसे सेल्स हैं जो हमें प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं फ्रॉम माइक्रोब। तो जैसे ही हमारी बॉडी के अंदर कोई बैक्टीरिया आता है वो एक्टिवेट हो जाते हैं। अब वो जाते हैं उस बैक्टीरिया के पास लड़ने। And activate immune system recruits many cells, ठीक है, जैसे कि डब्ल्यू बी सी हो गया, डब्ल्यू बी सी हो गया, to the affected tissues to kill off क्या, डिसीज कॉजिंग माइक्रोब। तो ये जो हमारा इम्यून सिस्टम हो गया डब्ल्यू बी सी को भेजता है कहाँ पे, उन टिश्यूज के पास जहाँ पे माइक्रोब्स हैं। जैसे कि मान लो अगर लंग्स में है या अगर डाइजेस्टिव सिस्टम है तो वहां पे ये माइक्रोब्स भेजेगा, सॉरी माइक्रोब्स कह रहा हूँ, डब्ल्यू बी सी को भेजेगा कि जाओ और उन माइक्रोब्स को खत्म करो। एंड जब ये प्रोसेस हो रहा होता है, ठीक है, तो उस दौरान थोड़ा सा पेन सा फील होता है, थोड़ा सा मतलब आ, आ, स्वेलिंग सी हो जाती है, ठीक है, हो सकता है थोड़ी ब्लीडिंग भी हो जाए। तो उस कंडीशन को हम क्या कहते हैं, इन्फ्लेमेशन कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा होगा कि ये जो रिक्रूटमेंट होता है किसका, बॉडी के सेल्स का, ठीक है, माइक्रोब को मारने के लिए, यहाँ पे देख सकते हैं this recruitment process is known as inflammation. और इन्फ्लेमेशन की वजह से क्या होता है, रेडनेस हो जाती है, ठीक है, उस जगह पे रेडनेस हो जाती है, पेन होता है, स्वेलिंग होती है एंड कभी-कभी खतरनाक केसेस में ब्लीडिंग भी हो जाती है, खतरनाक केसेस में या सीवियर केसेस में ब्लीडिंग भी हो जाती है। तो इन्फ्लामेशन की वजह से ये सारी चीज़ें होती हैं। एग्जाम्पल के तौर पे जब कभी मच्छर आप लोगों को खा जाता है, मान लो यहाँ पे मच्छर ने आप लोगों को खा लिया, अब मच्छर ने यहाँ पे माइक्रोब को रिलीज करा, ठीक है, या टॉक्सिन को रिलीज करा, अब आपका बॉडी का इम्यून सिस्टम एक्टिवेट हो गया, वो यहाँ पे भेजता है किसको, डब्ल्यू बी सीज को, और बोलता है कि जा करके इस जहर को डिस्ट्रॉय करो। और जब वो उसको डिस्ट्रॉय कर रहे होते हैं तो आसपास के टिश्यूज थोड़े से मतलब डैमेज हो जाते हैं, तो वहाँ पे थोड़ा रेडनेस सा देखने को मिलता है आपको, स्वेलिंग सा देखने को मिलता है, हल्की से खुजली वगैरह, इचिंग वगैरह भी होती है, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देते हैं इचिंग भी होती है, एक मिनट रुकिए, ठीक है, तो I T C H I N G, itching वगैरह भी होती है यहाँ पे, ठीक है। ये सारे फैक्टर्स हम लोगों को देखने को मिलते हैं because of inflammation. Inflammation क्या है? जब इम्यून सिस्टम हमारा डब्ल्यू बी सीज को रिक्रूट करे या इम्यून सेल्स को रिक्रूट करे टू किल माइक्रोब्स, ठीक है, टू किल माइक्रोब्स, उसको हम कहते हैं क्या, इन्फ्लेमेशन। और इस वजह से ये सारी सारी चीजें होती हैं, ठीक है। <clears throat> ओके, सो लेट्स मूव आगे। अब हम लोगों ने प्रिवेंशन ऑफ डिसीज कर लिया है, हम लोगों ने क्या कहते हैं organ and tissue specific effects देख लिए हैं। मैनिफेस्टेशन का मतलब क्या होता है, इफेक्ट्स या कॉन्सिक्वेंसेस, कि ऑर्गन्स के ऊपर और टिश्यूज के ऊपर क्या इफेक्ट्स देखने को मिलेंगे माइक्रोब के, वो हमने देख लिए हैं। अब हम लोगों का लास्ट है principles of treatment. Principles of treatment <coughs> देखिए भाई, बहुत ही सिंपल, बहुत ही बेसिक, ठीक है। हुआ क्या था कि पहले मतलब, या इसको चलो ठीक है, इसको अगर मैं थोड़ा कवर करवाऊंगा ना तो उसको कवर करवाने में क्या कहते हैं हम लोगों को कहीं ना कहीं टाइम लग जाएगा, ठीक है। बस मैं इसके बारे में आप लोगों को एक बात बता देता हूँ। मैं आप लोगों को क्या करूँगा, मैं एक और लेक्चर ले लूँगा, ठीक है। उस लेक्चर के अंदर मैं आप लोगों को क्या कहते हैं ये प्रिंसिपल्स ऑफ ट्रीटमेंट वगैरह जो है इसको करवा दूंगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा समझाना पड़ेगा। इम्यून सिस्टम की एक प्रॉपर्टी है, उसको मुझे समझाना पड़ेगा, उस प्रॉपर्टी को समझाने के बाद ही हो पाएगा, ठीक है। बस इतना समझ लीजिए कि हमारे एक साइंटिस्ट थे एडवर्ड जेनर, उन्होंने प्रिंसिपल्स ऑफ इम्यूनाइजेशन वगैरह को डिस्कवर किया था, क्योंकि ये जो वैक्सीनेशन वगैरह बन रही है आजकल, ठीक है, ये उनके इन्हीं प्रिंसिपल के ऊपर बन रही है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एडवर्ड जेनर। क्या हमारा इम्यून सिस्टम का एक रोल है, क्या हमारे इम्यून सिस्टम की एक प्रॉपर्टी है, वो प्रॉपर्टी मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा। एंड विद इन नेक्स्ट लेक्चर हम लोगों को इस चैप्टर, हम लोग इस चैप्टर को फिनिश कर देंगे एंड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सो, एक लास्ट क्वेश्चन यहाँ पे चैप्टर खत्म, मतलब लेक्चर खत्म करने से पहले आपके सामने कि प्रिंसिपल्स ऑफ इम्यूनाइजेशन जो था हमारा was discovered by Edward Jenner, Edward Weiner या एडवर्ड हेनरी या none of the above. So आप लोगों को मैंने जस्ट अभी बताया कि हमारे एक साइंटिस्ट थे एंड उन्होंने डिस्कवर किया था किसके बारे में, इम्यूनाइजेशन के प्रिंसिपल के बारे में। क्या होता है इम्यूनाइजेशन अभी भूल जाओ, किसने डिस्कवर किया था बस वो याद रखो, क्योंकि next lecture I let you know about क्या कहते हैं इम्यूनाइजेशन, ठीक है। चलो जल्दी से जल्दी से जल्दी से हो गया, बस खत्म।
सो यहां पे करेक्ट आंसर हमारा बच्चों ने क्या मार्क करा होगा, I believe option number A mark करा होगा, एडवर्ड जेनर। ठीक है, सो अभी के लिए, आज के लिए इतना ही है। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye and thank you so much.